दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में हम सॉल्व करेंगे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित किए जाने वाले यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा के लिए सामान्य अध्ययन के महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट। ये प्रश्न लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित किए जाने वाले अन्य परीक्षाओं जैसे आर ओ आर ओ यानी समीक्षाधिकारी, सहायक समीक्षाधिकारी, गवर्नमेंट इंटर कॉलेज प्रवक्ता, government degree college assistant professor और एल टी ग्रेड आदि परीक्षाओं के साथ अन्य राज्य लोक सेवा आयोगों जैसे उत्तराखंड, बिहार, राजस्थान और एम पी पी सी एस द्वारा आयोजित परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन खंड के लिए बहुत ही उपयोगी है। इस प्रैक्टिस सेट में हम कुल 30 प्रश्नों को सॉल्व करेंगे जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। तो आइए शुरू करते हैं यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा और आर ओ आर ओ परीक्षाओं के लिए सामान्य अध्ययन यानी जनरल स्टडीज के महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट। पहला प्रश्न है दोस्तों, राष्ट्रव्यापी स्तनपान कार्यक्रम माँ किस संघीय मंत्रालय द्वारा जारी किया गया है? तो एक कार्यक्रम है माँ कार्यक्रम, जो कि राष्ट्रव्यापी स्तनपान कार्यक्रम है। आपको बताना है कि ये किस मंत्रालय द्वारा जारी किया गया कार्यक्रम है। तो सही उत्तर है ऑप्शन बी, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय। दोस्तों केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने लोगों के विशेष रूप से माताओं को स्तनपान के लाभों से अवगत कराने और इस संबंध में जागरूकता पैदा करने के लिए अगस्त 2016 में राष्ट्रीय स्तनपान प्रोत्साहन कार्यक्रम यानी मदर्स एब्सोल्यूट अफेक्शंस यानी माँ कार्यक्रम की शुरुआत की। और इस कार्यक्रम का उद्देश्य इष्टतम स्तनपान प्रथा को बढ़ावा देना और जन्म के एक घंटे के अंदर बच्चे को स्तनपान कराना और पहले छः महीने तक बच्चे को स्तनपान पर ध्यान देना, न्यूनतम दो वर्ष तक निरंतर स्तनपान कराने पर जोर देना है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कैशलेस लेन देन को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार द्वारा किस समिति का गठन किया गया है? नचिकेत मोर समिति, शांता कुमार समिति, एच आर खान समिति या नीरज गुप्ता समिति? तो सही उत्तर है नीरज कुमार गुप्ता समिति। दोस्तों कैशलेस लेन देन को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार द्वारा मई 2016 में नीरज कुमार गुप्ता समिति का गठन किया गया था। सात सदस्यों वाली इस समिति का उद्देश्य डेबिट क्रेडिट कार्ड स्वीकार करने वाली आधारभूत संरचना में बढ़ावा देना और क्रेडिट कार्ड के लिए विनिमय शुल्क को अस्थायी बनाए रखना है। अगला प्रश्न है दोस्तों, खेलों पर एक महत्वपूर्ण पुस्तक थी six machine I don't like cricket I love it, ये किस क्रिकेटर की आत्मकथा है? ऑप्शन देखिए, युवराज सिंह, क्रिस गेल, वीरेंद्र सहवाग या ए बी डिविलियर्स। तो सही उत्तर है क्रिस गेल। दोस्तों six machine I don't like cricket I love it, ये जो है क्रिस गेल जो कि वेस्ट इंडीज के क्रिकेट खिलाड़ी हैं, उनकी आत्मकथा है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, कलिंग नरेश खारवेल का संबंध किस वंश से था, आपको बताना है। ये महत्वपूर्ण पुस्तक है आपके लिए। महामेघवाहन वंश, चेद वंश, सातवाहन वंश या रठभोजक वंश। तो सही उत्तर ऑप्शन ए महामेघवाहन वंश। दोस्तों आप जान लीजिए कि कलिंग नरेश खारवेल जो हैं इनका संबंध महामेघवाहन वंश से था। मौर्य साम्राज्य के पतन के बाद कलिंग क्षेत्र में चेद वंश का शासन स्थापित हुआ और इसी वंश के शासक दोस्तों आप जान लीजिए कलिंग नरेश खारवेल का संबंध जो है ये महामेघवाहन वंश से था। और मौर्य साम्राज्य के पतन के बाद कलिंग क्षेत्र में चेद वंश का संस्था जो है शासन स्थापित हुआ। इसी वंश के राज्य महामेघवाहन के नाम से चेद वंश को जाना गया और हाथी गुम्फा अभिलेख से कलिंग नरेश खारवेल की जो है प्रशस्ति मिलती है। अगला प्रश्न है, बहमनी राज्य का संस्थापक कौन था, आपको बताना है। अलाउद्दीन हसन, फिरोज शाह, महमूद गवां या आसफ खां। तो सही उत्तर ऑप्शन ए अलाउद्दीन हसन। बहमनी साम्राज्य की स्थापना अलाउद्दीन हसन ने तेरह सौ सैंतालीस में दिल्ली के सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक के विरुद्ध विद्रोह के बाद की। अपने राज्याभिषेक के बाद उसने अलाउद्दीन हसन बहमन शाह के नाम से जो है शासन स्थापित किया और बहमनी सल्तनत दक्षिण भारत में प्रथम स्वतंत्र इस्लामिक राज्य था। तो सल्तनत काल में बहमनी जो है दक्षिण भारत का प्रथम स्वतंत्र इस्लामिक राज्य था। अगला प्रश्न है दोस्तों, अखिल भारतीय किसान कांग्रेस का गठन किया गया था कब? तो सही उत्तर हो जाएगा 1936 में। दोस्तों अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना स्वामी सहजानंद सरस्वती द्वारा 11 अप्रैल 1936 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में की गई और इसके सद-, संस्थापक सदस्यों में एन जी रंगा, नंबूदरीपाद, राम मोहन, राम मनोहर लोहिया, जयप्रकाश नारायण और आचार्य नरेंद्र देव आदि प्रमुख थे। तो याद रखिएगा अखिल भारतीय किसान कांग्रेस का गठन 1936 में किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, द्वैध शासन का जनक किसे माना जाता है? Lord Clive, Hector Munro, Lord Macaulay या लियोनिल कर्टिस? तो सही उत्तर है लियोनिल कर्टिस को। दोस्तों द्वैध शासन का जनक लियोनिल कर्टिस को माना जाता है और भारत में द्वैध शासन भारतीय शासन अधिनियम 1919 में पेश किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजनीति रचना रत्नाकर के लेखक कौन हैं? चंद्रशेखर, विद्यापति, ज्योतिरीश्वर या हरिब्रह्मदेव? तो सही उत्तर है राजनीतिक रत्नाकर के लेखक चंद्रशेखर हैं। दोस्तों देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक है राजनीति रत्नाकर पुस्तक की रचना चंद्रशेखर द्वारा चौदहवीं शताब्दी में की गई थी और ये पुस्तक कालावधि से संबंधित एक महत्वपूर्ण राजनीतिक सार संग्रह है जो मिथिला के कर्नाट वंश के इतिहास और राजनीति पर प्रकाश डालता है।
चंद्रशेखर कर्नाट वंश के अंतिम शासक हरि सिंह देव के दरबार में एक मंत्री थे और उनके द्वारा राजनीति रत्नाकर ग्रंथ की रचना की गई है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित सागरों में किसमें औसत लवणता सर्वाधिक है? काला सागर, पीला सागर, भूमध्य सागर या मृत सागर? तो सही उत्तर है मृत सागर। दोस्तों, मृत सागर एक अति लवणीय यानी खारे जल की झील है जो जॉर्डन के पूर्व में और इजरायल और फिलिस्तीन के पश्चिम में स्थित है। चौंतीस दशमलव दो प्रतिशत खारेपन यानी एक तरह से देखा जाए तो इसमें खारेपन की मात्रा बहुत अधिक है। महासागरीय जल से इसमें नौ से दस गुना अधिक खारापन है और विश्व में जल के सर्वाधिक खारे झीलों में एक है। ये लवणता कठोर वातावरण का निर्माण करती है, जिसके कारण पौधे और जंतु इसमें विकसित नहीं हो पाते हैं। अगला प्रश्न है, भारत के निम्नलिखित भागों में द्रविड़ियन प्रजाति मुख्यतः कहाँ संकेंद्रित है? दक्षिण भारत, उत्तर पश्चिमी भारत, उत्तर पूर्वी भारत या उत्तर भारत में? तो सही उत्तर ऑप्शन ए, दक्षिण भारत। दोस्तों, आप जान लीजिए कि द्रविड़ियन या द्रविड़ प्रजाति दक्षिण भारत की जनसंख्या के एक बड़े वर्ग का प्रतिनिधित्व करती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित स्थानों में कहाँ पर तांबा उद्योग स्थापित है? तारापुर, टीटागढ़, रांची या फिर खेतड़ी? तो सही उत्तर है खेतड़ी। दोस्तों, राजस्थान में खेतड़ी की खान भारत की प्राचीनतम तांबा उत्पादक क्षेत्र है। तो याद रखिएगा, तांबा उद्योग मुख्यतः राजस्थान में संकेंद्रित है। अगला प्रश्न आसान सा प्रश्न है, स्वर्णिम चतुर्भुज क्या है? ऑप्शन देखिए, महानगरों को जोड़ने वाला रेल मार्ग, प्रमुख वायु मार्ग, राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना और स्वर्ण व्यापार का मार्ग। तो सही उत्तर है राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना। दोस्तों, आप जान लीजिए कि स्वर्णिम चतुर्भुज एक राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना है जो भारत को उत्तर से दक्षिण और पूर्व से पश्चिम की ओर जोड़ता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत में एकमात्र राज्य जो केसर का उत्पादन करता है। तो ऑप्शन देखिए, हिमाचल प्रदेश, असम, जम्मू कश्मीर और मेघालय। तो आप जान लीजिए जम्मू जो है दोस्तों, जम्मू कश्मीर जो राज्य है वो अब केंद्र शासित प्रदेश के रूप में है और ये एकमात्र राज्य है जो केसर का उत्पादन करता है। यहाँ का जो केसर है वो अपने विशिष्ट मौसम के कारण केसर उत्पादन का एकमात्र केंद्र है। ऐतिहासिक रूप से पंपोर हजारों वर्ष से कश्मीर का मुख्य केसर उत्पादक क्षेत्र बना हुआ है और किश्तवाड़ भी केसर का दूसरा प्रमुख उत्पादक है। ईरान विश्व के कुल केसर उत्पादन का पंचानवे प्रतिशत अकेले उत्पादन करता है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान दिवस कब मनाया जाता है? 26 अक्टूबर, 26 नवंबर, 26 जनवरी या 15 अगस्त? तो याद रखिएगा 26 नवंबर को कॉन्स्टिट्यूशन डे मनाया जाता है। और ये आप जानते हैं कि भारतीय संविधान को स्वीकार करने की स्मृति में प्रतिवर्ष 26 नवंबर का दिन संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है। उन्नीस सौ उनचास में इसी दिन भारतीय संविधान का स्वीकार किया गया था, अंगीकार किया गया था और इसके पश्चात 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान लागू किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत में ब्लॉक स्तर पर बनी पंचायत समिति केवल है एक सलाहकार निकाय, एक सलाहकार समिति, समन्वय और पर्यवेक्षी प्राधिकारी या फिर प्रशासनिक प्राधिकारी। तो ब्लॉक स्तर पर बनी पंचायत समिति ये समन्वय और पर्यवेक्षी प्राधिकारी है। भारत में पंचायती राज प्रणाली के अंतर्गत पंचायत समिति एक कार्यकारी निकाय है, जबकि जिला परिषद सलाहकारी, समन्वयकारी और पर्यवेक्षी निकाय के रूप में कार्य करता है। एक प्रशासनिक अधिकारी के रूप में ये मध्यवर्ती स्तर का कार्य करता है और ग्राम पंचायत, ग्राम परिषद और डिस्ट्रिक्ट बोर्ड के मध्य कड़ी का कार्य करता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, उन मौलिक अधिकारों का चयन करें जो भारतीय नागरिकों को प्राप्त हैं लेकिन गैर नागरिकों को नहीं। पहला है भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, कानून के समक्ष समता, अल्पसंख्यकों के अधिकार, जीवन और स्वतंत्रता का संरक्षण। तो इसका उत्तर आपको कोटों के आधार पर देना है। दोस्तों, बोलने की स्वतंत्रता से संबंधित अधिकार जो हैं वो वाक अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, शांतिपूर्ण एकत्र होने का अधिकार, संघ बनाने का अधिकार, भारत के राज्य क्षेत्र में सबसे हर जगह अबाध संचरण का अधिकार, निवास का अधिकार और व्यवसाय का अधिकार शामिल है। और आप जान लीजिए कि इसमें भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और अल्पसंख्यकों के अधिकार, देखिए भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और अभिव्यक्ति के आधार ये गैर नागरिकों को प्राप्त नहीं है। तो एक तरह से देखा जाए एक और तीन, ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एक नया राज्य बनाने में संवैधानिक संशोधन के लिए कैसा बहुमत चाहिए? साधारण, दो तिहाई, तीन चौथाई या दो तिहाई और आधे राज्यों का अनुसमर्थन। तो आप जान लीजिए एक नया राज्य बनाने के लिए संविधान संशोधन के लिए साधारण बहुमत चाहिए होता है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन के तहत संसद को राज्यों की स्थापना करने की शक्ति प्राप्त है और संसद के सामान्य बहुमत से नए राज्य निर्माण से संबंधित विधेयक पारित किया जा सकता है।
अगला प्रश्न है दोस्तों 2011 की जनगणना के अनुसार कौन से राज्य में लिंगानुपात सबसे कम है? तो आप जान लीजिए हरियाणा में। 2011 की जनगणना के अनुसार हरियाणा का लिंगानुपात सबसे कम है और ये मात्र 879 है, यानी 1000 पुरुषों पर महिलाओं की संख्या केवल आठ सौ उन्यासी है, जबकि भारत का लिंगानुपात जो राष्ट्रीय स्तर पर है वो 943 यानी 943 है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस अर्थशास्त्री ने भारत में सबसे पहले वैज्ञानिक दृष्टि से राष्ट्रीय आय की गणना की थी? D R Gadgil, V K R V Rao, Manmohan Singh या why we Alakh? तो सही उत्तर है वी के आर वी राव. दोस्तों, भारत में राष्ट्रीय आय को मापने का पहला वैज्ञानिक प्रयास विजयेंद्र कस्तूरी रंगा वरद राजा राव द्वारा 1931-32 में किया गया और ये सबसे पहले उन्होंने वैज्ञानिक दृष्टि से आय की गणना की थी। दोस्तों, राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाने के लिए प्रोफेसर राव के द्वारा ये जो विकसित तकनीक का प्रयोग आज भी किया जाता है और इन्होंने कृषि क्षेत्र प्रति व्यक्ति आय का अनुपात लगाया, कृषि क्षेत्र में आय का अनुमान लगाने के लिए उत्साह विधि और गैर कृषि क्षेत्र में आय का अनुमान लगाने के लिए आय विधि का प्रयोग किया और ये विधियाँ आज भी प्रयोग की जाती हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, काली क्रांति का संबंध किससे है? मत्स्य उत्पादन, कोयला उत्पादन, कच्चा तेल उत्पादन या सरसों उत्पादन? तो सही उत्तर है कच्चा तेल उत्पादन। काली क्रांति का संबंध दोस्तों क्रूड ऑयल, क्रूड ऑयल जिसे कच्चा तेल कहते हैं, क्रूड ऑयल के उत्पादन से संबंधित है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कर केंद्र सरकार द्वारा लगाया जाता है पर राज्यों द्वारा एकत्रित और आवंटित किया जाता है? स्टाम्प शुल्क, यात्री और वस्तु कर, संपदा शुल्क या अखबारों पर कर? तो सही उत्तर आपका हो जाएगा स्टाम्प शुल्क। भारतीय संविधान की धारा दो सौ अड़सठ में उल्लेख है कि स्टाम्प शुल्क, औषधि तथा प्रसाधनों पर उत्पाद शुल्क संघीय सूची में शामिल है तथा केंद्रीय सरकार द्वारा आरोपित किया जाता है, लेकिन इन्हें राज्यों को संग्रहित करने और उपयोग करने का अधिकार दिया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बैंक रेट या बैंक दर से क्या आशय है? तो बैंक दर दोस्तों महत्वपूर्ण मौद्रिक नीतियों में शामिल है। बैंक दर केंद्रीय बैंक द्वारा ली जाने वाली आधिकारिक ब्याज दर है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। बैंक दर से अभिप्राय उस दर से है जिस पर केंद्रीय बैंक सदस्य बैंकों के प्रथम श्रेणी के बिलों की पुनर्कटौती करता है अथवा स्वीकार्य प्रतिभूतियों पर ऋण देता है। कुछ देशों में इसे कटौती दर भी कहा जाता है। बैंक दर में परिवर्तन करके केंद्रीय बैंक देश में साख की मात्रा को प्रभावित कर सकता है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, आसान सा प्रश्न है कि प्राचीन भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो समुद्रगुप्त को। समुद्रगुप्त की विजयों से प्रभावित होकर वी ए स्मिथ एक इतिहासकार हैं, उन्हें भारत के नेपोलियन की संज्ञा देते हैं। समुद्रगुप्त का दरबारी कवि हरिसेन था और इलाहाबाद में स्थित प्रयाग प्रशस्ति की रचना हरिसेन द्वारा की गई थी। समुद्रगुप्त को बीड़ा बजाते हुए सिक्कों पर दिखाया गया है। और समुद्रगुप्त जो है इसका साम्राज्य पूर्व में ब्रह्मपुत्र, दक्षिण में नर्मदा और उत्तर में कश्मीर की तलहटी तक विस्तृत था। प्रयाग प्रशस्ति की रचना जो है दोस्तों हरिसेन के द्वारा आपकी जानते हैं कि की गई है। और प्रयाग प्रशस्ति में ये वर्णित है कि समुद्रगुप्त ने कुल बारह शासकों को हराया था, जिसमें से अंतिम शासक दक्षिण के कांची का पल्लव वंश का विष्णुगोप था। समुद्रगुप्त की दक्षिणापथ विजय की तीन नीतियां थीं, एक तो ग्रहण यानी शत्रु पर अधिकार, दूसरा मोक्ष यानी शत्रु को मुक्त करना और तीसरा अनुग्रह यानी राज्य लौटाकर शत्रु पर दया करना। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित नहीं था? R D Banerjee, K N Dikshit, S S Vats, M S Vats या वी ए स्मिथ? तो सही उत्तर है वी ए स्मिथ। दोस्तों ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप जान लीजिए कि वी ए स्मिथ जो हैं ये हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित नहीं हैं। और आप जान लीजिए वी ए स्मिथ विदेशी इतिहासकार थे, इन्होंने भारत के इतिहास से संबंधित कई पुस्तकों की रचना की, जिसमें the Oxford history of India, art of India और the early history of India प्रमुख हैं। अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो ये आसान सा प्रश्न है आपके लिए, सारनाथ में। तो बौद्ध धर्म के प्रवर्तक गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में कपिलवस्तु के समय कपिलवस्तु के नज़दीक लुम्बिनी वन में हुआ था। उनके पिता शुद्धोधन कपिलवस्तु के शाक्यगढ़ के प्रधान थे और माता महादेवी देवी महा माया देवी कोलीयगढ़ राज्य की कन्या थीं। छः वर्ष की तपस्या के बाद पैंतीस वर्ष की आयु में वैशाख पूर्णिमा के दिन बोध गया में निरंजना नदी के तट पर इन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ और उसके उपरांत गौतम बुद्ध ने सारनाथ वाराणसी में अपना पहला धर्मोपदेश दिया और इस घटना को धर्मचक्र प्रवर्तन कहा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे आपको बताना है। तो सही उत्तर है नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कुमार गुप्त के द्वारा की गई थी। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की मृत्यु के बाद कुमार गुप्त प्रथम शासक बना, जिसका कार्यकाल 414 ईस्वी से 455 ईस्वी तक था। उसने दशपुर में एक सूर्य मंदिर का निर्माण करवाया और नालंदा में एक विहार की स्थापना भी करवाई, जो आगे चलकर नालंदा विश्वविद्यालय के नाम से विख्यात हुआ और गुप्त काल में सोने के सिक्के सबसे ज़्यादा जारी हुए थे। तो याद रखिएगा, कि कुमार गुप्त ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना करवाई थी और गुप्त शासकों में सर्वाधिक अभिलेख कुमार गुप्त के ही प्राप्त हुए हैं और कुमार गुप्त के अधिकाधिक संख्या में मयूर आकृति की मुद्राएँ प्रचलित थीं। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन में भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो ये था लॉर्ड कैनिंग। दोस्तों, कैनिंग का शासनकाल अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ बासठ था। ये भारत में कंपनी द्वारा नियुक्त अंतिम गवर्नर जनरल और ब्रिटिश सम्राट के अंतर्गत नियुक्त भारत का पहला वायसराय था। इसके समय में ही अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था और कैनिंग ने ब्रिटिश अर्थशास्त्री विल्सन को भारत बुलवाया और 500 से अधिक आय पर आयकर लगा दिया। न्यायिक सुधारों के अंतर्गत कैनिंग ने इंडियन हाई कोर्ट एक्ट अठारह सौ इकसठ के द्वारा मुंबई, कोलकाता, मद्रास में एक एक उच्च न्यायालय की स्थापना करवाई और कोलकाता, मुंबई और मद्रास विश्वविद्यालय की स्थापना लंदन विश्वविद्यालयों की तर्ज पर हुआ था। अगला प्रश्न है दोस्तों, ढाई दिन का झोपड़ा क्या है? मस्जिद, मंदिर, संत की झोपड़ी या मीनार? तो सही उत्तर है मस्जिद। दोस्तों, लाख बख्श के नाम से विख्यात कुतुबुद्दीन ऐबक भारत का पहला मुस्लिम शासक था। उसने कुतुब मीनार का निर्माण आरंभ करवाया और अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा नाम से एक मस्जिद बनवाई। कुतुबुद्दीन ऐबक ने भारत की प्रथम मस्जिद दिल्ली में कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद बनवाई थी। अगला प्रश्न है, बंग भंग के दौरान कौन सा आंदोलन शुरू हुआ, आपको बताना है। तो बंगाल विभाजन के साथ ही स्वदेशी आंदोलन प्रारंभ हुआ था और 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा हुई, जिसके परिणाम स्वरूप 7 अगस्त 1905 में कोलकाता के टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन का जन्म हुआ। इसी बैठक में ऐतिहासिक बहिष्कार प्रस्ताव पारित हुआ। अजीत सिंह, लाला लाजपत राय, स्वामी श्रद्धानंद, जयपाल और गंगाराम ने पंजाब और उत्तर प्रदेश के क्षेत्रों में इस आंदोलन को पहुंचाया। सैयद हैदर खान ने दिल्ली में इस आंदोलन का नेतृत्व किया और ये जो 1905 का बंगाल विभाजन से संबंधित स्वदेशी आंदोलन था, इसका सबसे अधिक प्रभाव जो है वो बंगाल में देखने को मिला था। आज के प्रैक्टिस सेट का आखिरी प्रश्न है, इंडियन नेशनल कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्षा कौन थी? तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऐसे अगर जो आप देखेंगे, इंडियन नेशनल कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्षा श्रीमती एनी बेसेंट थी, जो कि 1917 के कानपुर अधिवेशन में जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष रही थी। लेकिन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष ऑप्शन है आपके श्रीमती एनी बेसेंट, सुचेता कृपलानी, सरोजनी नायडू और इंदिरा गांधी। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष या अध्यक्षा कौन थी? तो सही उत्तर हो जाएगा सरोजनी नायडू। सरोजनी नायडू ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। और सरोजनी नायडू भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष थीं और और एनी बेसेंट के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की दूसरी महिला अध्यक्ष थी, लेकिन पहली भारतीय महिला अध्यक्ष अगर जो देखा जाए तो श्रीमती सरोजनी नायडू। इन्होंने 1925 के कानपुर अधिवेशन में कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया था। तो सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा आरओ एआरओ उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग तथा अन्य राज्य लोक सेवा आयोगों द्वारा आयोजित सामान्य अध्ययन के महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट, जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार।